गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स कैसे आफ सभी पीबिया श्टडी में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मेरा अच्क मारे दुबंसी आपकी डियलर्ट की कलास ले करके याद रखिएगा ये कलास सभी के लिए महत्तुपूर्ण होगी इसलिए पूरा देखना डर तो मुझे भी लगा फासला देखकर पर मैं आगे बढ़ता गया रास्ता देखकर खुद बखुद मेरे पास आती गई मेरी मंजिल मेरा हांसला देखकर तो साथियों हांसला बहुत बड़ी चीज होती है खुद पर हासला खुद रखिये मतलब विस्वास बना के रखिये अपने हासले को बरकरार रखिये क्योंकि आप ही अपने भाग के निर्माता है जदा और ग्यान ना देती हुए चले आगे चलते हैं देखिए बिन्नों का HCF आज हम लोग देखेंगे fraction का HCF यहनी की highest common factor जिसे GCF बोलते हैं जी अफ नहीं नहीं तो कुछ और समझ लेंगे GCF तो GCF क्या होता है Greatest common factor या highest common factor देखो greatest या highest दोनों का मतलब वह कह हुआ तो इन में हम लोग कैसे करते हैं अगर साधारन सा नंबर दिया है 12 और 18 का बोलें तो आप बोलोगे चुपके से जल्दी से 6 लिख लो होग है HCF लेकिन अगर यह fraction रूप में है तो तो थोड़ा सा problem होती है जादा नहीं चुकि अगर आप कोसिस करते हैं तो फिर मुश्किल आसान हो जाती है ना चलिए देखिए यह जान लो LCM निकालना है मैं यहाँ पर पहले लिख तुँ तब आपको बताऊं यह देखो इदर भिन्नों का HCF इक्वल अंसों का अंस जानते हो ना नुम्रेटर अंसों का HCF हफान हरों का LCM बताइए अब आप इसको कैसे करेंगे जबाब दीजिए देखिए इसमें क्या करना है इसको हमें हल करना है और निकालना है कैसे क्या होगा इसके बारे मैं आपको बताना है देखिए मित्रों आपको एक बात बता दे पहले आपको जो अंस दिये गए इसका उसका HCF निकाल लो और फिर जो हर दिये गें उनका LCM निकाल लो तो इसको आप लोग निकाल के बताए कितना होगा जल्दी से बताए उसके बाद फिर हम लोग आगे चलते हैं जल्दी करें हो गया तो आप लोग निकाल लिए होंगे कि यहां पर लिख देता हूँ अंसों का HCF मतलब तीन वा पांच का HCF देखो अंस तीन पांच है ना चार कामा साथ का LCM तीन पांच का HCF निकालोगे हाइस्ट कामन फेक्टर मतलब कि तीन और पांच जो है वो किस बड़ी से बड़ी संख्या से कटेगा तो वो 1 हो जाएगा क्या हो जाएगा 1 और 4 और 7 का LCM निकालोगे तो 4 सते 28 हो जाएगा यानि कि आपका जो अंसर आगया है 1 बटा 28 आगया एक बटा 28 ये क्या हो गया HCF हो गया यानि कि highest common factor हो गया अभ आप यहां से इसकी compare करके समझ सकते हैं अगर कोई confusion है तो बता दे न अभी time है, सुबा है भी अब आप लोगों के दिल में सवाल आ रहा होगा कि किया ये सही है कि गलत है तो कोई दिक्कत नहीं आप इसे सिद्ध भी कर सकते हो मैद तो बहुत आसान सब्जेक्ट है आप हर चीज को सिद्ध कर सकते हो देखिए आपको एक साधारन सी बात बताएंगे आप सब समझ जाओगे इधर देखना इसको तो छोड़ दो जो सवाल लग गया अब इधर देखना इस खाना के अंदर में का हो रहा है बारा वा अठारा का अगर हम आपको एचसी अप निकालने को कहें मतलब मासा निकालने को कहें तो आप पाओगे छे होगा क्या होगा छे होगा लेकिन ध्यान देना बारा अठारा का मासा छे होगा ना मासा मतलब होता क्या है मासा मतलब वो होता है वो बड़ी से बड़ी संख्या जिससे ये दोनों एक साथ कट जाएं वो बड़ी से बड़ी संख्या जिससे ये दोनों कट जाएं मतलब 6 एक ऐसी बड़ी से बड़ी संख्या है जिससे 12 भी कट जाएगा 18 भी कट जाएगा भाग करके देख लो 6 दूना 12 ये देखो 6 से भाग करो 6 दूना 12 18 में भाग करोगे 6 तरी कट जाएगा अब 6 से बड़ी कोई ऐसी संख्या नहीं है जिसे से ये दोनों कटे 12 वाठार बताओ कोई है 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 6 से छोटी हो सकती है हाँ 3 से काटो के दोनों कट जाएगा 2 से काटो के दोनों कट जाएगा लेकिन 6 से बड़ी कोई संख्या नहीं हो सकती है तो HCF का मतलब ये होता है कि वो दोनों संख्याएं HCF से पूरा पूरा कट जाएँ तो HCF सही होता है चलो ठीक है अब 3 बटा 4 और 5 बटा 7 अगर 1 बटा 28 से पूरा पूरा कट जाती है इसका मतलब हमारा च्रियप सही है अगर नहीं कटती है मतलब गलत है तो देखना तीन बटा 4 है और एक बटा 28 से इसको भाग करना है तो कर लो भाग कौन रों का है अंदर अंदर का गुड़ा करते हैं बाहर बाहर का ये जानते हो न तो 28 का गुड़ा हो जाएगा तीन में 4 का गुड़ा हो जाएगा एक में 4 से कट जाएगा चार सते 28 साथ का 3 में गुड़ा इसका मतलब ये एक नंबर को तो डिवाइड कर रहा है चलिए दूसरे को भी ट्राई कर लेते हैं इसी बात पर ध्यान देना तो दूसरा नंबर कौन सा है दूसरा है फाइप अपान सेवन देखो पांच बटा साथ भी करता है कि नहीं पूरा पूरा एक बटा 28 से भाग देना है फिर वही पर किरिया कर लो पांच का 28 में और साथ का एक में ये भिन जिनको नहीं आता बताना ऐसे करते हैं साथ से काट तो साथ चोग 28 ये पांच चोग 20 देखो आपको 20 मिल गया टॉन्टी न तो ये क्या हुआ मतलब कि ये भी कट रहा ये भी कट रहा एक बटा 28 से मतलब ये हमारा च्सियफ सही है आप दूसरा तरीका कोई अजमाल हो अगर कोई आपको कन्फियूजन लग रहा है तो मतलब दूसरा सवाल कोई करके देख लेते हैं ना चलो ठीक है और आपको बता दें कि अगर अभी तक आपने PVR Study को सब्सक्राइब ने कि अब आप उतो तुरंत कर लें बताना ना पड़े चुकि ये आपकी अपनी जिम्मेदारी होती है लेकिन हमारा एक कर्तब और एक बुरी आदत है जो आपको याद दिला देते हैं बीच में ने तो बाद में परिसान करते हो ना आप लोग Question number next देखना ये क्या है भिन्नों का HCF यानि कि HCF आफ फ्रेक्शन यह होता है हाँ तो अब हम number बदल देते हैं 1 upon 2 और 2 upon से बन कर लो इसका HCF क्या होगा अन्सों का HCF यानि कि 1 और 2 का HCF करोगे बड़ी से बड़ी संख्या जिससे 1 भी कट जाए 2 भी कट जाए तो वो 1 होगा इसको अब खुद आप लोग करो 1 और 2 का मासा क्या होगा 1 होगा नहीं आता लासा मासा तो बताना साधारन वारा चुकि आज हम बिन का देख रहे 2 और 7 का आपको LCM निकालना है आप जानते हो कि 2 और 7 दोनों क्या है अभाज संख्या हैं बिसम संख्या हैं एक अदम अलग हैं आपस में इनका कोई रिलेशन नहीं है तो कितना हो जाएगा यह 14 हो जाएगा बस हो गया अंसर देखो चुटकियों में आ गया 2 बटा 7 और 1 बटा 2 का जो HCF है 1114 आ गया भाग करके देख लो ट्राइ कर लो अभी हम आपको होम और्क दे देंगे उसको आप घर पे भूजाते रहना और फिर बताना नहीं आएगा तो ठीक ना चलें आगे चलो ठीक है ओके चल्दी करो होम और्क आपके सामने आ चुका है 6 से 8 साल सवाल आ चुके है देखो 1,2,3,4,5,6,7,8 सवाल यह जो तीन पदवाला है ना इसको देखकर घबराना नहीं जैसे उसको करते हो अंस का अच्छे सीअब हर का LCM और ऐसे ही करना है जहां महादो गिंती का LCM करते थे यहां तिन गिंती का करना है कर लोगे न नहीं आएगा कमेंट करना और वटस अप नंबर पर संपर्क करना कलास को जॉइन करना आपको सिखाएंगे पूरी जिम्मिदारी के साथ फिरी की कलास को देखते रहने के लिए pvrstudy.com बिजिट करना न भूले अगर वेफसाइट पर कोई समस्य आती है तो हमें नंबर पर संपर्क करें हमारी टीम आपकी हल्प करेगी pvrstudy को facebook पर like करके follow कर लें जिसे से आप सारी free सुवधाओं का लाव उठा सकें चलिए ये हो चुका है तो आपने इस topic को clear कर लिया अब हम आपको इसमें है तो नहीं लेकिन बता देते हैं क्या बता देते हैं भिन्नो का LCM आपने पढ़ लिया ना तो इसी में लगे हाथ आप LCM भी पढ़ लो चुकि बहुत से हमारे चात्र चात्रा हैं ऐसे भी देख रहे हैं जो basic class के लिए देख रहे हैं मतलब उनको DLT से कोई मतलब नहीं हाँ तो LCM भी देख लो इसका formula क्या होता है LCM आप friction इक्वल होता है अंसों का LCM मतलब जो निकालना है वो अंसों का करोगे अंसों का LCM हारों का HCF बस इतना हिसा ही तो करना है ना जैसे कि एक्जामपल के लिए अगर हम आपको सवाल दे दे तीन बटा पांच और एक बटा चार चलो हो गया अंसों का LCM मतलब तीन और एक का LCM निकाल लो LCM मतलब least common multiple वो कौन सी बड़ी से बड़ी संख्या होगी जो तीन से भी कट जाएगी और एक से भी कट जाएगी ओ सुरी माफ करिएगा बड़ी से बड़ी नहीं छोटी से छोटी तो वो हो जाएगा तीन निकाल लेना तीन और एक कैल्सियम नहीं आगत कमेंट करना वीडियो का लिंक आपको मिलेगा पांच वो चार का HCF HCF means होता है highest common factor मतलब वो बड़े से बड़ा कौन सा ऐसा नंबर है मतलब की जिसे से पांच भी कट जाए और चार भी कट जाए तो पांच और चार ये दोनों अलग-अलग समूदाय के बेखती है एक क्या है सम संख्या है भाज संख्या है दूसरा क्या है बिसम संख्या है और आभाज संख्या है तो ये दोनों अपस में कोई परकार का relation नहीं रखते हैं इसलिए इनका जो direct बटा चार का जो LCM लिफ्ट कावर मल्टीपल वो त्री अपांट टॉन किया गया तो ये आप समझ गए न जो अभी हमने आपको एक्जामपल दिये थे घर के लिए न उनका आप लोग LCM और HCF दोनों करिएगा ठीक ना सिर्फ एक ही चीज ना करिएगा LCM, HCF दोनों करिएगा अब हम आपको यहाँ पर और भी बता दें इकाथ सवाल देखते जाना और जैसे सवाल पूरा हो जाए हम आगे से हट जाते हैं आप लोग उसे नोट करने के लिए भर सक परयास किया करिए ये 13 बटा 5 हमने लिख दिया और रेक्ठी लिख दिया 26 बटा 10 ये देखो, अजीब सायना इसको चाहो तो आप काट सकते हो लेकिन हम काटेंगे नहीं अन्सों का LCM, मतलब कि 13 और 26 का LCM क्या होगा बताओ देखिए 13 और 26 का LCM मतलब वो छोटी से छोटी संख्या जो 13 से भी कट जाए और 26 से भी कट जाए तो वो हो जाएगी 26 यानि कि 13 और 26 का LCM 26 होगा, निकाल लेना अगर गरल लगेगा तो बताना हम बाप को फिर अलग तरीका बताएंगे 5 और 10 का HCF HCF मतलब हाइस्ट कावन फेक्टर वो कौन सी बड़ी से बड़ी संख्या है जिसे से 5 भी कट जाए और 10 भी कट जाए तो 5 भी कट जाए और 10 भी कट जाए दोनों कट जाए वो क्या होगा 5 होगा 10 नहीं होगा क्योंकि 10 से 5 नहीं कटेगा ठीक ना तो ये हो गया आपका क्या आंसर हो गया इस तरह का अब आप लोग कर लेंगे कुछ थोड़ा सा होम और किसमें भी दिखा देते हैं आप लोग उसको घर से करके लेकि आना और फिर अगर कोई सवाल होगा तो पूछते रहे ना कमेंट करना देखी अब इसके आगे कुछ होम और कापके लिए दे दिया गया इसको आप नोट कर लिजीए जल्दी से फटा-फट देना करिए छे-साथ सवाल दिये गये हैं इनको आप घर से करोगे ट्राइ करोगे क्योंकि बहुत से students के सवाल आते हैं कि आप home work नहीं देते हैं करवा बहुत देते हैं तो भाई home work लिख लो छापलो इसको घर बैटके दुवारे बैटके अंगन में बैटके कहीं भी हल करना और फिर बताना ठीक और PBR study के अन्य YouTube channel है और इसमें आप देख रहे हैं जो भी class जहां पर भी देख रहे हैं PBR study group पर देख रहे हैं या मैथासान है पर देख रहे हैं या फिर PBR study लहाबाद या फिर ये facebook page पर देख रहे हैं उसको like, follow और share and subscribe जरूर करिएगा ठीक ना भूलिएगा मत अभी और भी हम आगे चलेंगे भागना मत अभी चुट्टी नहीं हुई है कि homework मिल गया तो भाई चुट्टी हो गई अभी और भी इसमें कुछ होने माला है आगे ध्यान से देखना थोड़ा सा change हो चुका है system ध्यान से देखना गहात वाली संख्याओं का LCM और HCF तो पहले हम HCF की बात करेंगे गहात वाली संख्या मतलब की देखिए कोई भी चीज होता है वो कई रूप में सामने आता है है ना? बात समझ रहे ना? तो अगर किसी संख्या पर करेंबर लगा है गहात लगा है पावर लगा है तो उसका HCF कैसे निकालते हैं क्योंकि टाइम के अनुसार चेंज होना चाहिए वक्त बीटने के साथ लोग आप जानते हैं इस समय क्या होता है आपकी काविलियत नहीं आपकी हैसियत पूछने लगते हैं तो इसलिए आप अपडेट रहें इसको भी सीख लें देखिए जो घाते लगी हैं उनको ध्यान से देखना है जब हर ओ स्वारी आधार बराबर हो जैसे दो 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 समय है ना इसमें देखो दो दो समय है इसमें देखो दो दो घात से नहीं मतलब किवाला आधार से मतलब है अगर आधार बराबर हो तो जो घाते हैं उनसमें जो सबसे चोटी घात हो वही क्या होता उत्तर होता है इसका उत्तर यह होगा बस बाकी कुछ नहीं करना जिसकी घात सबसे चोटी हो अगर उसका बेस बराबर है तो अही उसका HCF होगा इसमें सबसे चोटी घात ये है ना ये इसका अंसर है इसमें देखना इसमें सबसे चोटी घात ये इसका अंसर है क्लियर ना अब आप लोग सब कर ले जाओगे आठ की घाथ पांच और आठ की घाथ नो इसमें बताओ चाओथे में तो पाचवा नमबर पे बताना माइनस पांच तेरा की घाथ बारा इसी में एक ठेयाओ लिख लो तेरा की घाथ तीन क्यिस्टन नमबर चटा बताना अठ की घाथ माइनस पांच अठ की घाथ माइनस एक और अठ की घाथ माइनस नो बताईє पलस वाले में तो आप कर ले जाओगे माइनस वाले में हम जान रहे हैं काफी लोग लोग लोड़क जाएंगे चुकि सबसे चोटी कौन सी नंबर है वो समझे न पाएंगे देखो इसमें तो यह हो जायागा clear इसका जो आंसर होगा वो यह होगा कुछ लोग सोच रहे होंगे घात तीन वाला होगा ना होगा चुकि माइनस वाली संख्या चोटी है न इसमें बहुत से लोगों का यह उत्तर आ चुका होगा माइनस वन बट यह गलत है सरासर गलत है माइनस नौ आला होगा अब आप कह रहे होंगे अभी तक तो कह रहे थे जो छोटी घात होगी वो उत्तर होगा फिर बड़ी घात वाला कहे बता रहे हैं चुकि इसमें सबसे छोटी घात यही है यह माइनस में लगा है है न जो संख्याए माइनस में होती हैं वो सबसे छोटी होती है तो अब आप एकदम क्लियर कर लिए होंगे इसको कोई confusion है तो बता देना अभी तुरंट just note कर लीजिए इसको छाप लीजिए देखिए कलासें आपके pvr study की भले 20 मिनट की हो 10 मिनट की हो 15 मिनट की हो लेकिन आपको इतना homework दे देंगे इतना उसमें topic करवा देंगे कि आप जिंदगी में चाहोगे तब भी न भूल पाओगे ठीक ना कुछ चीजें होती है ना बैठा बैठा करके अगर आप एक सिस्टम से रखते हैं तो वो कभी दिक्कत नहीं करती है जैसे अगर एक प्रकार से एक जामपल के लिए कहा जाए कि कोई बेक्तिकों सरीर बनाना है तो उसको भाई जो भी है घी रोटी खिलाना शुरू कर दो और बचपन से ही मतलब दो चार साल तक उसको थोड़ा थोड़ा खिलाते जाए तो क्या होगा उसका सरीर कुछ बनेगा मतलब कुछ असर पड़ेगा घी की बात ही नहीं कुछ भी आप उसकी जगप परियोग कर सकते हो लेकिन अगर आप सोचिए कि अब इसका सरीर बनाना है परसो तक तो आज इसको खुब घीएगी खेवाओ बाकी और कुछ न दो एक दम उटाक की वो हो जाए तो क्या होगा गड़पड हो जाएगा फिर हालत खराब हो जाएगी तो बस उसी परकार से आप इस कलास का मतलब समझेए कि हम आपको step by step लेके चलते हैं फिर आपके दिमाग में वो set होता चलता है फिर आपको उसको save नहीं करना होता है अगर आप कोई trick या side cut के चकर में पढ़ेंगे कि जल्दी से आज देखें इस time देखें साम को सुबा तक हमें सवाय जाए तो फिर वो वही घी पीने वाली हाल होगी याद रखिएगा ठीक ना तो ऐसा बिल्कुल ना करें और जो लोग daily पढ़ना चाहते है regular वो लोग ये number को note कर लें जो हम आपके लिए लिख रहे हैं ये सभी के लिए नहीं है लेकिन याद रखना जो लोग पूरा complete पढ़ना चाहते हैं हमारी नियम वासरतों से संतुष्ठ हैं एगरी है मतलब term and conditions से वही लोग इसको note करेंगी ये whatsapp का भी number है और ये phone पे का भी number है और ये google पे का भी number है कुछ लोग सोच रहे होंगे ये तो कुछ पैसा इकठा करने वाले हैं कुछ ऐसे ही लग रहा है देखिए इसको आप facebook पर भी इस number से हमें ढूंड सकते हैं टेलीग्राम पर भी जूड सकते हैं एक ही number पर सब कुछ है आपको बता दें कि अगर आप अपने semester का चाहे जो भी semester है आपका complete math पढ़ना चाहते हैं आपको पांच से उन्चास रुपया यानि कि महीना में टेक्सी के किराया को आपको पैमेंट करना होगा जैसे अगर आफ लाइन कोचिंग करोगे तो इतना रुपय किराया लग जाएगा कम से कम उसके बाद आप complete class WhatsApp पर प्राफ्ट करेंगे चुकि Facebook पर और या YouTube पर हो सकता आज की class आपको दिख रही कल की न दिखे ये गारेंटी हमारी कोई नहीं होती है चुकि सब कुछ भाई फ्री में नहीं आता दुनिया में सिस्टम बनाने में खर्चे आते हैं तो आप लोग उसे समझें अपना योगदान दें और सबसे आसान एकदम छोटा सा माउंट में complete class घर बैटके करें चाहे पानी बरफ रहा आंधी आ रहा ही तुफान आ रहा है आप घर बैटके पढ़ते रहें एक बार नहीं हजार बार बार देखें देखने के चीज है आपकी class छूट जाएगी दुबारा नहीं कर पाओगी लेकिन आनलाइन में ऐसा नहीं होगा समझ गे ना तो चलते हैं फिर आज के लिए बस इतना ही नी बातों के साथ जै हिंद जै भारत आपका दिन सुब हो अगली class जरूर देखना पांच बज़े से जीरो लेबल बेसि मिलेगी आपको और चार बज़े डियलड की पहली class होती है four semester की हो चुकी है साड़े चार बज़े आप देखरे हैं second semester का second semester तीन दिन होता सपता हमें याद रखना सुबा साड़े चार बज़े की बाद कभी भी देख सकते हो मतलब साड़े चार बज़े से ब्रीहस्पति वा लाफ नहीं होती रेगुलर ठीक है तो बात समझ गए तो नोट कर लो इंजानकारियों को चलते हैं फिर थैंक यू गूड मॉनिंग राम राम वालेकुम सलाम